नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भाष्चंद्र, ब्रह्मभंड सिद्यास्ट्र में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रेम में या फिर रिलेशन्शिप में यदि दो वेक्ती है पुरुष की राशी यदि मिधन राशी है और यदि स्त्री की धनु राशी है तो उनका जो प्रेम है या फिर रिलेशन्शिप है वो किस तरह से आगे बढ़ सकती है ऐसे कौन सी बात है जो कि दोनों स्त्री पुरुष को बांदे हुए रखती है ऐसे कौन सी बात है, जिस पर अमल करना अवशक है, ऐसे कौन सी बात है, जो कोई टालनी चाहिए, बात अगर ब्रेक अप तक पहुचे तो क्या करना होगा, सभी के बारे में डीटेल में चर्चा, इस वीडियो में हम करने वाले हैं, अपना जो चैनल है ब्रह्माट सिद्धिय चैनल पर मेश राशी से लेकर मेउन राशी तक की जो सभी 12 राशिया है, यह सभी 13 राशिया यदि प्रेम में परस पर प्रेम में होंगे, उनकी जो रिलेशनशिप में किस प्रकार से आगे बढ़ सकती है, इस विशेफ पर वीडियो अप्लोड हो रहे हैं, आप उसका आना तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन राशी के पुरुष और धनु राशी की जोस्त्री है उनके रिलेशन्शिप के मामले में तो सबसे पहले यदि मिथुन राशी के बारे में अगर कहा जाएं तो काल पुरुष के कुल्ली में तृतिया भाव में आने वाली ये राशी है पुरुष राशी है इस राशी का जो स्वामी है वो बुद्ध है इस राशी का जो तत्वा है वो आई तत्वा है और ये जो राशी है वो दिवी सभाव की राशी है सबसे पहले pingड़़ बनवाज जो कि मिधन राशी के जो पुरुषों देने में देखी जा सकती है वो होता है उनका नेचर उनका जो सोभाव होता है वो काफी अलग सा देखा जाता है लॉन्मल है पुरुषों में ये सोभाव देखा नहीं जाता बहुत ही ज़ादा नाजुक होता है, बहुत ही ज़ादा भावना शिलता है, फिर emotional nature इनमें देखा जा सकता है, जैसे कि छोटे बच्चे होते हैं, जिनका जो mood swing है, वो काफी जल्दी जल्दी होता है, जो बातावन का इस पर असर भी काफी ज़ादा देखा जा सकता है, इनमे कई परकार के प्रशन होते हैं, curiosity इनमें बहुत ही ज़ादा देखी जा सकती है, बचपन से ही ये बात इनमें देखे जाती है, इस वज़ए से हर एक विशय में इनका जो ग्यान होता है, वो काफी अच्छा होता है, हाला कि जो ग्यान होता है, वो बहुत ज़दा पसंद करते हैं एक जो बात है वो वीजुद्राशी की पूरुषे उनमें खासी देखे जा सकती है किसी एक बात पर कभी आडे वे नहीं रहते हैं हमेशा चेंज पसंद करते हैं और इसी ज़्यादा emotional व्यक्ति होते हैं, इनका mood swing होता है, वो भी काफी ज़्यादा देखा जा सकता है, जैसे कि छोटे बच्चे होते हैं, छोटे मोटी बातों का इनक पर असर काफी देखा जा सकता है, जो mood है, चोटी बातों से, चोटी वस्तों से, या फिर चोटी मोटी जो बाते हैं होते, इससे भी इनका जो mood swing है, वो normally देखा जा सकता है, लेकिन adjust करने का जो नुचर होता है, वो काफी अच्छा देखा जा सकता है, इसी वेश जैसे किसी भी वेक्ति किसा, इनका जो interaction है, व इसे वाज़े से इनके eighteen होती है वह भी काफी एठेखे जा सकते हैं इन्में लॉँ में कफी बड़ा देखा हुती है वह भी काफी एठेखे जा सकती है दिदा इन्हें गाप सबस्क्राइब कोटरा की पुर्वत जासेब है तो ये बात इनमें खासी देखी जा सकते, इनकी बात अकलन शक्ति होती है, गरन शक्ति होती है, वो काफी अच्छी देखी जा सकते है, इनकी जो चाह होती है, वो भी इनमें बहुत ही अच्छी देखे जाते ही है, इनका जो नेचर होता है, काफी हलका अफलका होता है, इनमे seriousness normally देखा नहीं जाता, चुटकुले सुना ना, चुटकुले सुना ना, काफी ज़्यादा पसंतना है, इनकी जो वानी होती है, वो भी काफी होती है, वानी पर हमेशा ध्यान देते हैं, वानी की वज़़े से, शब्दों की वज़़े से ही, सामने वाला जो वेक्ति है, वो दुखी ना हो, इस पर ये ज़्यादा ध्यान देते हैं, कुछ से ज़्यादा सामने वाले वेक्ति के respect ज़्यादा करते हैं, तो ये बात इनमें खासी ज़्यादा देखी जा सकती है, अब यहाँ पर एक जो बात है, वो थोड़ी से अलग होती है, इनमें जो confidence होता है, वो थोड़ा सा कम होता है, इसी वज़़े से जो निर्णे क्रमता है, जो decision power है, वो थोड़ी से कम देखी जा सकती है, यह मतलब किसी भी मतलब पर निर्णे लेना है, नहीं लेना है, इसी दिविदा में पढ़ते हैं और निर्णे तक नहीं पहुचते हैं, इसी वज़़े से कई दफा इनको, इनका जो career होता है, इनमें थोड़ा सा खामियाज़ा भूगतना पर सकता है, discipline nature भी थोड़ा सा खम, इनका जो नजरिया हों देखा जा सकता है, अल mujकि इस पर अगर काम करें, तो मितन रशी के जो विक्ति है, जीवन में बहुत ही आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि इनका इंटेलेक्ट होता है इनका जो बौधिक स्थार होता है वो काफी अच्छा देखा जा सकता है नौर्मली कम्यूनिक्शन से रिलेटर जो भी फिल्ड है और इसे में इनका करियर काफी जादा वरकते है इनको भूणना फिरना भी काफी पसंद अता है कि यहां पर ग५नने फिरने का मतलब שה?" अकल्यन यहीं कभी घूमने फिरने नहीं जयेंगे किसी ना किसी को साथ में लेकर ही जाएंगे तो ये बात इनमें खासी देखी जाते हैं तो मोटे दौर्पा गर गर देखा जा तो इनका जो संपूर्ण वेक्ति तो होता है वो तो तो सा लाइफ नेचर होता है वो इनमें जादा देखी जा सकती है अब हम चर्शा करेंगे धनूराशी की जोस्त्री है उनके बारे में धनूराशी के बारे में अगर कहा जाए तो कालपुरुष की कुल्ली में भाग्यस्तान में या फिर नवाप्तान में आने वाली या राशी है पुरुष राशी है, इस राशी का जो स्वामी है, वो गुरु है, इस राशी का जब तत्व है, वो अगनी तत्व है और द्वी सवबाव की यह राशी है जोश, खरोश और उर्जा से लबा लब यह राशी देखे जा सकती है इस राशे की जो स्त्री होती है उनमें जो उर्जा का स्तर होता है वो काफी जादा देखा जा सकता है हमेशा कोई ना कोई काम करते ही रहते हैं अधनु राशे के वे जो स्त्री है कभी आपको शांत नहीं देखेगी किसी ना इसके प्रकार के काम में मगन होती है और शारिक काम का जो दमखम होता है वो काफी अच्छा देखा जा सकती है इनकी जो energy level होती है वो बहुत अच्छे देखी जा सकती है रहेंसेन के मामले में देखा जाए तो बहुत ज़दा possessiveness इनके रहेंसेन में हमेज़ा दैयर रहती है और धन्वरशी की जो स्त्री है घर से ज़दा घर के बाहर के जो लोग होते है उनके साथ इनका जो interaction होता है वो काफी अच्छा देखा जा सकता है इनकी जो अकलर शक्ति ग्रहन शक्ति होती है वो भी काफी अच्छी देखी जा सकते है स्कूल कॉलेज का जो एजुकिशन यहता है इसमें काफी आगे बढ़ते है एजुकिशन फेल्ड में भी काफी आगे बढ़ सकते है अब ये जो स्त्री है उनको पैसे के मामले में जादा नहीं मतलब attraction नहीं होता लेकिन दूसरों को मदद करना या फिर intellect level में काफी अच्छी देखी जा सकती है पुरा तन जो भी शास्त्रे इनके प्रती भी इनका जो आकर्शन होता है वो काफी जादा देखा जा सकता है उसे प्रगार इनमें एक जो बात है आप नॉर्मली क्या होता है कि यह जो राशी मेनें शुरुवात में जैसे का कि इंसानियत पर भरोसा करने वाली होती है तो पैसे के मामले में बहुत ज़दा इनमें अट्रेक्शन में देखा नहीं जाता हाला कि पैसे अर्न करना है इसके बारे में भी बहुत ज़दा सोच विचार नहीं होता लेकिन जो रिलेशन्शिप है उस पर ज़दा महत्व देते हैं या फिर मदद करने में ज़दा महत्व रखती है इसे वज़े से धनुराशी की जो उस्तरी है वो नॉर्मले आपको अलग से दिखेगी उसी प्रकार हमेशा जैसे मैंने का किसी ने किसी प्रकार के काम करने में यह ज़्यादा हाड़ वर्क इनको ज़्यादा पसंद आता है तो मोटे तरुपर अगर देखा जाए तो इनका यही जो मामला है मतलब दूसरों के मदद करना या फिर इनकी जो इनमें जो ट्रांसपरन से होती है वो बहुत ही अच्छे देखे जा सकते मतलब ऐसा नहीं है कि अपनी जो मांग है अपनी जो चाह है पूरे करने के लिए मीठे मीठे जो बातें की जाए वो बाते नॉर्मली धनुराशे की जोस्तरी है उनमें देखी नहीं जाते है हाला कि बोलना काफी पसंद आता है लेकिन डिप्लोमस से नॉर्मली इनमें देखी नहीं जाती जैसे कि हम चर्चा कर रहे थे यदि मिथुन राशे के पूरुष और धनु राशे की जोस्तरी है वो यदि परस पर रिलेशन्शिप में होंगी तो मामला किस प्रकार का हो सकता है हला कि दोनों राशे में कई जो बाते हैं वो काफी अच्छी है दोनों की जो intellect level है काफी अच्छे होती है हला कि दोनों राशे की जो intellect level होती है उसका जो perception होता है वो बहुत बढ़ा होता है मतलब और जो मिथुन राशे की जो वेक्तिय होते है वो भी दुसरों के मदद करते हैं लेकिन उनका जो ठोड़ा personal level पर ज्यादा होता है और जो दोनों राशे की जोस्तरी है कि धनुराशी की जो स्त्री है, इन में थोड़ सा इगो जादा होता है, लेकिन इगो नहीं जादा होता, वो खुद के ही विचारों में इतने मगन होते हैं, कि दूसर के तरब ध्यान देना कभी-कभी भून जाते हैं, लेकिन दूसरों को मदद करने के मामले में यह राशी की जो स्त्री है, वो काफी आगे बढ़ती है, उसे प्रकार इन में जो emotions की बात है, जितना emotions आप मिधुन राशेक की जो पूरुष है, उतनी जो emotions हैं वो धनुराशी की स्त्री में नार्मली देखिने जाते हैं, इनमें का यही बात है कि सामने वाला बैक्टिया, अगर सिधे- तो ठीक है अगर वो तेड़ा है तो इस राशी की जोस्त्री उस पर ध्यान भी नहीं देंगी, मतलब सामने वाला वेक्टे आपको आपका अगर गलत तरीके से अगर फाइदा उठा है तो धनुराशी की जोस्त्री वो छोड़ेगी निया फिर उस पर ध्यान ही नहीं देंगी तो ये बात इनमें देखी जाती है और इसी वज़े से कभी-कभी धनुराशी के स्तरी में थोड़ा सा इगो है इस प्रकार की जो बाते हैं वो हो सकते लेकिन बैसिक रुप पर मूल तहा बात वैसे नहीं होती मोटे दोरपर अगर देखा जाएं तो धनुराशी के पुरूश और जो धनुराशी के स्तरी है इनके रिलेशनशिप में नॉर्मल के भी इसे प्रकार की बाधा नहीं आती अब यहाँ पर धनुराशी की जो स्तरी है यो यदि मूल नक्षतर की है तो फिर थोड़ से तीखी हो सकते हैं मतलब फिर थोड़ी से discipline हो सकती है और जो बाते हैं वो सीधे सीधे करने वाली हो सकती है लेकिन नॉर्मल इन दोनों के रिलेशन में कोई बड़ी प्रॉब्लम कॉंप्लिकेशन नहीं आती कई दफा मिधनुराशी के जो व्यक्ति है इनको यह लग सकता है कि सा इनमें एरोगेंसी है और थोड़ सा बेफिकरी बाते हैं लेकिन ऐसा नहीं होता मतलब अगर पूरी तरह से अगर आप इनको जान लो तो फिर धनुराशी के जिस्त्री इनका जो अंतस्त जो व्यक्तितों होता है वो काफी साफ सुतरा होता है दूसरों को मदद करने में और नौर्मली जो स्तरी में जो गुन हम अपेक्षा करते हैं कि वो नाजूग होनी चाहिए उनके वाणी एच्छे होनी चाहिए या फिर emotional होना चाहिए उन्होंने ज़्यादा sharing वाली बातेवा करनी चाहिए तो वो बाते आप धनुराशी के स्तरी में नौर्मली नहीं रिखी जा सकती है तो अगर आपको धन्व राशी की जुस्तिरे इनके साथ इंटरेक्ट करना है तो उनका जो मूल स्वभाव हो है वह जान लेना बहुत जादा आवशक है अगर वह जान लेते हैं वह समझ लेते हों फिर आपकी जो रिलेशन्शिप है वह काफी अच्छी तर में अलग-अलग राशे में नक्षत्र में या फिर नौमाउश में हो सकते है उसके दैनिक गति भी अलग अलो हो सकते उसके आधार पर जो कुंडलिये वह देखकर आपको मार्ग दर्शन किया जा सकता है तो दोस्तों ये था प्रेम में या फिर रिलेशन्शिप में मित्व में ये वाँ